जो दम्भरती हैं कि हम भारत की सबसे बड़ी पार्टी है भारतिय जन्ता पार्टी के राष्टिय अध्यक्ष जेपी नडडा ने विहार बिरान सवाद चुनाओ होने से पहले ही अपनी पार्टी की हार मान ली है 15 साल में भारतिय जनता पार्टी जडियू की सरकार ने बिहार को क्या दिया ये आपको सोचना पड़ेगा समय आ गया है आपके दरवाजे पे वो नेता घूमने वाला है तो जूतो कहार ऐसे नेताओं के लिए आप संभाल के रखिए भारतिय जनता पार्टी के राष्टिय अध्यक्ष जेपी नड़्डा ने बिहार बिधान सवाच चुनाव होने से पहले ही अपनी पार्टी की हार मानली है जेपी नड़्डा सहाब ने कहा है कि यदि हमारा गठवन्दन सही रहा बिहार में तो हम 2010 से ज़्यादा भी अच्छा प्रफर्फर्मिस करेंगे यानि अच्छा रिजल्ट उससे भी बहतर रिजल्ट हमको मिलेगा बिहार में इस प्वाइंट को आप समझिए 2015 में बिधान सभा चुना हुए थे और वों पहुँच गए 2010 पे इसका मतलब सीधा साधा है कि भारतिये जनता पार्टी ने बिहार में अपनी हार मानली है और मानेंगे भी कैसे नहीं कि जो क्रिया कलाप इनके सासनकाल में बिहार की जनता को मिला है बेरोजगारी अपमान वो बिहार की जनता भूली नहीं है इसी करोना वाइरस महामारी में किस तरह से बिहार के लोग पैदल चल रहे थे भूखो चल रहे थे कई सो आदमी पैदल चल के मर गए कोई रेल पे कट गया कोई एक्सिटेंट में मर गया लेकिन बिहार सरकार के सीने में और केंदर सरकार के सीने में ऐसा लगता नहीं था कि दिल है कोई रहम करे इनके उपर कोई इनके लिए बेवस्था करे तो अगर जदी किसी का किसी तरीके से बिहार के बॉर्डर पे जदी ये पहुँच गए तो ये यही इसी नितीस कुमार की सरकार ने उनको बिहार में नहीं गुसने दिया उनको बिहार में नहीं उसने दिया बिहार के बॉर्डर पे ही उनको जेल खाने में डाल दिया गया या यूँ कहें छोड़ दिया गया कि एंट्री नहीं करने देंगे आपको बिहार में तो क्या ये जनता भूल गई है कभी नहीं भूलेगी जो मुसीबत बिहार की जनता ने देश की जनता ने देखा है कभी भारतिये जनता पाटी को माफ नहीं करेगी ये बिहार सरकार और केंदर सरकार ये प्लानिंग है लेकिन जनता इनको नकार चुकी है आपने देखा होगा एक भाजपा के सांसद बिहार में दवा के पिटाई खाए है अभी जनता के बीच में गए है कई जगा के बिधायक बढ़िया से पिटाई खाए है जनता के बीच में गए है क्योंकि पिछले पंदरा साल से स्री नितीश कुमार जी को बिहार की जनता छेल रही है मोदी की तरह ये जुमले मारमार के जो बेकुब बनाने का काम बिहार की जनता को कर रहे हैं उससे बिहार की जनता उब चुकी है और इनको सबक शिखाने के लिए मैं दावे से कह रहा हूँ पांच सीट मुश्किल पड़ जाएगा जेदियू को और जो दम भरती है कि हम भारत की सबसे बड़ी पाटी है भारतिय जनता पाटी 10 करोर 15 करोर कभी कहते 10 करोर कभी 15 करोर कभी 20 करोर इनके सिरफ सदस है तो उतनी बड़ी पाटी किसी बैसाखी की जरूरत है क्या जदि भारतिय जनता पाटी अपने आपको दुनिया की सबसे बड़ी पाटी कहती है तो बिहार बिधान सभाज चुनाओ लड़े ले न अपने दम पे और काग पता चल जाएगा अगरी जाती की भोट पे घमंड है वो भी नहीं है साथ वो भी नहीं है आज के टैम में क्योंकि वो ऐसा नहीं है कि देश से अलग है या अलग है वो भी इसी देश में रहते हैं ये सारी परेसानी वो भी इसमें जहले हैं और समझ रहे हैं कि हम ने गल्थ फैसला किया कि भारतिये जनता पार्टी को चुना अंडिये गठवंदन को चुना ये समझ चुके हैं मतलब बिहार की जनता और देश की जनता तो आपको सबक सिख करा लो मैं साथ साथ एक बात और कहना चाहता हूं बिहार की जनता से के 15 साल 15 साल नितिश कुमार ने सासन किया बीजेपी गठवंदन ने सासन किया है उतना ही साल 15 साल आर जेडी राष्टिय जनता दल लालू की पाटी ने किया है इन 30 सालों में इस 30 सालों में बिहार की जनता ये सोचे के उनको क्या मिला 30 साल के अंदर लालू जी के सासन काल में जितने बिहार की इंडेश्ट्री थी सब को बंद करने का काम किया नितिस कुमार के सासनकाल में उन इंडेश्ट्रियों को बेचने का एक एक इंट बेचने का काम किया ये है इनका विकास सोला सरकारी चीनी मील है सम्मे ताला लौक है 15 साल में एक मील नितिस कुमार की सरकार ने चालू करने का काम नहीं किया लेकिन ये लोग भासन लंबे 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 छोड़ने में माहिर है तो बिहार की जन्ता आप ये कता ही न भूले कि आपको आपके जीवन का आपके बालवच्चों के जीवन का तीस साल में बेडा गर्द किया बिहार का तो क्या ऐसी पाटियों को आप चुनेंगे अभी लालू जी का लड़का भी मुखमंत्री के दावेदार हैं कि सोचना पड़ेगा आपको कि क्या आप जिसके पिताजी ने पंदरा साल में बिहार को बर्बाद करने का काम किया उसे क्या फिर्ट चांस देंगे क्या करेंगे क्या प्लान है मैं आप से अपील कर रहा हूँ जो भी परत्यासी बने बिहार में बिधायक के लिए सभी उमीद बार को आप एक साथ बुलाएं अपने छेतर में और उनसे सवाल जवाब करें कि आप पांच साल मत लेने के बाद क्या गैरेंटी है कि आप हमारे लिए क्या काम करेंगे इसका कौन सा परमान आप देना चाहते है बाहरी बेक्ती को बिधायक मत चुनना क्योंकि वो नहीं शकल दिखाएगा लेकिन अपने छेतर के बेक्ती को आप चुनोगे तो उसका गिरेबान आप पकड़ सकते हो जाके कभी भी मैं आप से कह रहा हूँ कि आप एक मिटिंग कराओ और बुलाओ सारे परत्यासियों को सभी पार्टियों को चाहे वो किसी पार्टी से हो चाहेง निर्दलिये हो और उनकी योजना पुछो के पंस साल हमजदी आपको देंगे तो आप हमारे छेतर के लिए क्या काम करेंगे इसकी क्या गैरेंटी देते हैं पसीने छूट जाएंगे पसीने छूट जाएंगे उस बेक्तियों के जो आपको उल्टी सीधी पढ़ाई पढ़ा के आपका जीवन का अनमोल चीज आपका मत ले जाता है वो आप चाहें तो आप सुधार सकते हैं उस इस्तिती को नेता से प्लानिंग पूछिए और जदी वो अपने समय पे काम ना आए तो जूता लेके उसके घर पे पहुँच जाईए अपने घर भी जाएगा अपने छेतर में भी जाएगा तो जूते से वैसे नेताओं का स्वागत करिए और जो पिछले पांच साल में आप से वादा करके मत लिया चाहे वो किसी भी डलका नेता हो अगर वो छेतर में आता है तो पूरा जूते के साथ उस नेताओं का मैं जो आप से कह रहा हूँ उस बातों को आप ध्यान दीजिए कि 15 साल लालू परसाद ने बिहार को क्या दिया 15 साल में भारतिय जनता पाटी जडियू की सरकार ने बिहार को क्या दिया ये आपको सोचना पड़ेगा और जदी जिस नेता को आपने बड़ी इमानदारी से स्वागत करके उसको चुने और आपके विश्वास पे खड़े नहीं उतरे तो आप समय आ गया है आपके दरवाजे पे वो नेता घूमने वाला है तो जूतों का हार ऐसे नेताओं के लिए आप संभाल के रखिए फटे पुराने जितने भी जूते हो उसको आप संभाल के रखिए और जब वो आए तो वो फटे पुराने जूते का माला उसके गले में दीजिए और मुख काला करके उसको समाज में घुमाईए कि तुमने हमें छला, तुमने हमारे साथ भी स्वास गात किया इसलिए तुम्हें हम ये सजा दे रहे हैं जैहिंद